है येलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं यूटिब चानल और इस वीडियो में हम देखिंगे बैंक लिए अनल्सेश इस विडियो में भी तो लेट्स-ता विस ताथ वी-टो मन्थली चाट नियु छाट पे आप देख सकते दाहिं हैं तिल धसमन्थ प्लोस मुत विच तो थर्टि पॉइंट लॉस और यहां जो है ताफ देखके ऊपर के लिवल से हम अच्छा से रिट्रेस हो चुके हैं लास्ट मन्थ में हमने लगबग फ्लैट पॉजिटिव दिखती है लगबग 111 पॉइंट 112 पॉइंट गेन के साथ बंद होती है मखर लास्ट मन्थ हमने निचे के लेवल से रिकोit देखी इस महीने हमने उपर के लिवल से सेलॉव को कि क्लिरली दिखा रहा है या उपर के लीवल पे मार्केड में अच्छा और सप्लाएं यहां मंतली चार्ट पे लिवल क्लिरिक्टीव पैटन है और यहां जो है अगर हम फिर से जो है 35,000 के नीचे जाते हैं तो मुझे लगता है कि हम एक डीपर करेक्शन देख सकते हैं जिसमें बैंक विफ्टी लगबग 30,000 या फिर उसके नीचे भी जा सकता है तो यहां हमें देखना है कि हम अगले एक दो वीक किस तरह से ट्रेट कर द जाता है कि यहां मेरी सलर रहेगी कि जो लॉंक टर्म में स्टर है और जिनके पास बैंकिंग स्टॉक है यहां फिर फिर प्रॉफिट बूप कुछ जरूर करें या फिर कम से कम एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जरूर कि यहां अगर यह लोट अप लोटम साइकल में चला गय अगर यह वर्स इक्वेशन और इंफ्लेशन की सिक्वेशन बहुत ही वर्स हो जाती है तो हमें 24,000 के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं इस पर प्राइस पैटर्न मुझे लगता है कि 30,000 तो हमें शायर इस साल देखने को मिल जाएगा इसलिए अगर आपके पास प्रॉफिट है तो प्रॉफिट बुक कीजिए और नीची के लिए उससे फिर से आप या साइप या फिर लंग समझे एडिशन कर सकते हो यहां मंत्ली चार्ट मुझे मेरे सबसे विक है और यहां हम एक लॉंगर टम करेक्शन में जा रहे हैं विकली चार्ट दिखते हैं अभी तो लास्ट में जो है इस विक हमने राइंक को फ्लैट पॉजिटिव प्लोज होते हैं लगबग 50 पॉइंट के साथ मगर यहां जो है तो आप है देखोगे तो 36,770 का और लोग तो 35,500 का तो लगबग 12-1300 की रेंज देखी और उपर के लेवल हमने लास्ट जो सेशन में ल लास्ट ट्रेडिक सेशन में यह बंद हुआ है 36,150 पे लगबग 300 पॉइंट नीचे तो यहां ऊपर के लेवल पे अच्छी खासी विक वाली देखने को मिल रही है और हमने जो टॉप बनाया था 39 के रहो तो यहां हम फ्रेश बॉटम की तरफ बढ़ रहे है और यहां जो व जो लेवल है आप तक बंद नहीं हुए शायद हाँ 35,900 के नीचे अगर हम सस्टेंड करते हैं और यहां जो यह तो 35,700 के नीचे सस्टेंड करते हैं तो आपको जो यह तो एक डीपर कर्रेक्शन देखने को मिल सकता है तुमीं जो लेकर जाएगा उसको 31,000 के लेवल की तरह और यहां जिस तरह से प्राइस पैटन है मोस्ट प्रॉबेबली हो सकता है कि हम जो उसके नीचे जाने के संभाव में जाता है अगर नहीं जाते हैं और यहां बायर का सपोर्ट आता है तो यहां से एक शॉट पावरिंग रैली में देखने को मिल सकती है क्योंकि यहां जो है तो मल्टिबल सपोर्ट है तो आपको 35,500 के नीचे अगर विकली क्लोजिं मिलता है तो मुझे लगता है कि हम जो है तो बैंक निटी में एक डीपर करेक्शन देख सकते हैं जिसमें मेडियम का में 31,000 के लेवल आ सकते हैं लास्ट टाइम हमने लगवक 32,200 के लेवल देख अगर बैंक निटी बीज में आपको इंवेस्मेंट करना है तो मेरी सबसे अट्री सब्सक्राइब और उसके नीचे आपको एक्विलेशन स्टार्ट करना चाहिए जिन्होंने किया नहीं है और उनके लिए 28,000 का लेवल जो है तो वाल्य लेवल रहेगा मिनीमम त्रे टू और यहां जो है तो आपको अच्छे खासे लगबग 2 ए 3 गैन देखने मों मिल सकते हैं इन लॉंगर अभी देखते हैं डेली चार्ट तो डेली चार्ट पर आप देख सकते हैं कि यहां जो है तो हमने ऊपर के लिए मैंने जैसे कहा था कि 36,900 के अराउंड जो है तो अच्छा खासा रेस्ता से हमने यहां 770 के खाई लगए और वहां से जो है तो एक सेल अप देखा तो यहां क्लियरली चार्ट पे बेरी बेरी साइन से यहां मेरा सेलाउं राइज रहेगा जब तक मार्केट जो है तो 36,700 के ऊपर नहीं जाता है और उसके ऊपर ख्लोज नहीं देता है वहां तब तक मेरे इताप से सेलाउं राइज रखना जाए वितस्तिक स्टॉपलस और यह हम स्टॉपलस के साथ ही करेंगे यहां सब्सक्राइब जो है तो मुझे लगता है कि आपको जो है तो मुल्टिमे तार्गेट है 35,000 का पहला पाहला टारगेट है उसके बाद में जो है तो आपको 34,200 का और लास में जो है तो पिछला जो लो था लगभग 32,000,250 या फिर 300 का यह लेले आज पकड़ के जलिए मुझ कि अच्छे खासे लेवल देखने को मिल सकते हैं कि मंडेक के दिन देखने को मिल सकते हैं अगर जहां जो है तो जब तक 36,700 की उपर मार्केट नहीं जाता है तब तक मुस्सली हमारा सेल वाइस व्यू रहेगा अगर आपको स्विंग लेना है वह सकता है कि बाउंस बैक आए बाउंस बैक आता है तो रेजिस्टन्स के अराउंड जब भी भी आया यह मार्केट वहां हम शॉट ही करने के सचेंगे क्योंकि वीकली चार्ट और मंसी चार्ट दोनों भी बेरिश हैं तो यहां मुझे लगता है कि यहां बाउंस बैक दी देखना को में लेंगे इसको बाई करना है तो या फिर उसमें जो है तो शॉट्सम ट्रेड भी ले सकते हो आप मगर आपको स्टॉपलस के साथ जाना है अगर थर्टी सिक्स ताउजंड सेवन अंड्रेड क्रॉस कर लेते हैं तो एक अच्छी खासी आपको शॉट्ट कावरिंग देखने को मिलेग जो इसके टार्गेट रहेंगे तो जब तक थर्टी सिक्स ताउजंड सेवन अंड्रेड प्रॉस नहीं होता है मेरे इसाब से बैंक निफ्टी में जो है तो मॉस्ट प्रॉपेटबल रहेंगे और हम उसपे ही फोकस करेंगे हूंसलियों शॉर्ट साइड और ऑप्शन के सा ले करेंगे बाकि आपको जो है तो मेरा जो डेली अनलिस रहता है उसपे आपको अगला जो मूर रहेगा हमरा वो देखने को मिल जाएगा मगर यहां मेरे सबसे मार्केट का जो सिट्वेशन है शायर लॉंग मीडियम टू लॉंगर टर्म हम जो है तो फिलाल करेक्शन जोन में यहां जो है तो आगे चलके यह जो खराब हो सकते हैं अगर यह फंडामेंटल जो है तो ऐसे ही बने रहे हाई इंपलेशन रहा यह फ्यूवल के जो कॉस्ट है वह बढ़ती रहे या फिर बाकि जो ग्लोबल सोचल एकॉनोमिक क्रैसिस चलो है जो वार की सिट्वेशन है उसके वाज़े से आपको जो है तो यहां मरकेट में तिकट हो सकती क्योंकि जिस तरह से बन्डेशन वेर्ट है ये उस पारेख में पैसा चॉह तो यहाउञे का यहा से मुल जाओं ऑऔर यहां बन्स में जाकता है उसकी वाज़ेसे जो है और ओर ओ अरड़डी हम अन सथिक एक lower term lower bottom cycle में हुस चुका है with a medium to longer term view और इसका bottom बनने के लिए कम से कम एक से देड़ दो साल लगेंगे तो तब तक थोड़ा सा आपको पेन देखने को मिल सकता है या इसलिए मेरी सला रहेगी most probably आगर आपके वास profit है तो एक तो profit book कीजाए या फिर उसको कम से कम एक अब जो cost आपके उसकी ऊपर stop loss लागाखे रखें ताकि आपकी जो profit की position है वो loss में जाए most of the people they don't book profit in their portfolio and a positive portfolio can turn negative and might be giving you a hard time in longer term तो आपको एक clearly stop loss define करना चाहिए इसके नीचे अगर stop जाता है तो मैं इससे निकल जाऊँगा या फिर में profit book कर लूँगा और यहाँ जो इस नीचे के लेवल पर आपको एक अच्छा किसे value buying लेवल की buying opportunity दिलकुल मिल सकती है अगर मुझे लगता है कि वो अगर आती है तो आपको अगले साल last में देखने को मिल जाएगे जिस तरह से market किर रहा है तो यहां बीच-बीच में bounce back भी आएंगे अगले साल बन सकता है अगर यह correction चालू रहता रहता है तो आपको आपके लिए हम पूर रहेगा तो प्ली दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए वीडि क्यूर्म शविच्यक जाइन कर सकते हो उसके लिंक आपको डिस्क्रेश्न में में देए उसमें जो है तो आपको लाइम मार्क्त में लाइक लाएक क्ल मिलते है बीच वे disruption आप ज्ञाएं जो आपको जाइन कर सकते हो अगर आपको मेरी सर्विस लेनी है तो then thankyou for watching this video